सैंटा क्रिस्मस के तौफों को बहुत कंभी इता से लेता है अच्छे बच्चों को उनके पसंद का मिलेगा लेकिन शरार्ती बच्चों को क्या मिलेगा सही कहा, कोईले का धेर हो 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 आखिर ये साल का सबसे जादूई समय है लटकियां हमेशा की तरह एक साथ क्रिस्मस मना रही है लेकिन अराम के लिए समय नहीं है उनको बहुत कुछ करना है लेली काफी ध्यान से क्रिस्मस ट्री सजा रही है इस साल ये इसे सफेद और नीले से सजाएंगे प्यारा है ना कैंडेस तौफे रख रही है ओ, मुझे इन्हें खोलने का इंतजार नहीं हो रहा और ग्वेन को थोड़ी बहुत सफाई सोपी गई है लटकियों, देखो हमारी पुरा नीतस्वीर उन्हें सब कुछ छोड़कर दस साल पहले की अपनी जिन्दगी की यादे ताजा करनी होगी कितना भयानक क्रिस्मस था लटकियां कुछ बड़िया तवफों के लिए जाहित थी वो पूरे साल अच्छे बिहेवियर में रही थी लेकिन लिली, कैंडिस और ग्वेन निराश होने वाली थी डिब वे खौली थे अगर आप इन मोटे कोईलों को ना गिलते दुख, अक्रोश, गुसा सेंटा इनके साथ ऐसे कैसे कर सकता है लेकिन वर्तमान में वापिस आ जाओ उनके पास करने के लिए बहुत कुछ है हाला की क्रिस्मस की तैयारियां आप मज़ेदार नहीं रही आप इतनी असानी से ईशाब नहीं बूल सकते शायद यह समय है सेंटा की छोटी चाल का जवाब देने का इनसेल और सजावट थोड़ा इंतजावर कर सकती है मीठे और बुर्फीले बतले का समय सभी अच्छी तड़की पूरी होनी चाहिए और लड़कियां इसमें गंभीर है पासवर्ट्स, खूफिया जांकारी और एक बैक उप प्लान ये हर चीज के लिए तैयार है मुझे सांटा के लिए थोड़ा बुरा लग रहा है लड़कियों को काम से मतलब है और सेंटा अभी भी साल के अपने कलोते काम के दिन से पहले अराम कर रहा है उसे सर्दियां पसंद है इसलिए वो सिर्फ बरफीली जगा पर ही रिजॉर्ट चनता है स्की लाइफ लेकिन किसी चुटी को कभी न कभी खत्म करना ही पड़ता है काम पर जाने का समय हो गया आज तौफे किसे मिलेंगे अच्छी बात है कि उसके पास एक वफादार एल्फ है जो उसे दुनिया में कहीं भी ले जा सकता है और डोस्ट सेंटा को एक प्यारा वेलकम करने के लिए तयार है सेंटा की पसंदिदा ट्रीट दूद और कुकिस ये है हमारे शाम के उत्सब का में हाइलाइट सेंटा की कुरसी पर एक ट्रॉप ग्लू की लिली इतनी पागल मत बनो अगर तुम ज़्यादा डालोगी तो बुड़ा इंसान अटक जाएगा लेकिन ये डल चुकी है सेंटा का इंतिजार करने का समय है वो आ गया वो चिमनी से नीचे आने के लिए बहुत बुड़ा हो गया है तो वो पुराने फैशन से सामने के दर्वाजे से आया कुकिस स्नैक खाने का समय है इस घर में अच्छी कुकिस बनती है सेंटा ने स्किंग करते हुए थोड़े मसल्स पंप किये थे आजादी बुरी खबर वो अब और फैस्टिक नहीं लग रहा अउच दर्दनाग था घर के मालिक ने फर्ष पर भी थोड़ी ग्ल्यू डाली हुई है उसे रिंग ना होगा और लटकियां अपने चिपचपे योजना को देखने आई है वो निकला कैसे वो छोटा चतुर उसने सारा दूद भी पी लिया कोई नहीं फसा मुझरिम भाग गया लेकिन ग्वेन के पास एका इडिया है जीती रहू स्लाइम कभी पुराना ना होने वाला ट्रेंड बड़ों की तरह बतला लेने का समय है कितना सरल है ग्वेन ने तोफो की जगा स्लाइम रखने का फैसला किया सैंटा को निराश होने का दत मैसूस होने दो और लगता है उनका प्लेट काम कर गया ब्राइट स्टॉकिंग ने बहुत जल सैंटा का ध्याना करशित कर लिया क्या सच में उसके लिए उसमें तोफा है सैंटा बहुत क्यूरियस है बदकिस्मती से उसकी स्टॉकिंग में कोई तोफा नहीं है बस ये गंदी स्लाइम है यहां क्या चल रहा है क्या कोई मुझे पता सकता है सेंटा के साथ स्लाइम का मज़ा वो उसे क्या समझते है लिली अपने क्रिस्मस के मेमान के लिए और जाल बना रही है सेंटा इन स्वादे स्ट्रीट्स को किसी भी हालत में मिस नहीं करेगा आँ ये होने वाला है फाइर प्लेज के पास रसी वाला जाल है सेंटा इस बार इनके रैट से नहीं बच पाएगा वो आ गया इस घर में अनुभवी तौफे देने वाला भी थोड़ा डर रहा है थोड़ा ओम्नियस माहौल है लेकिन ये कुकिस हाने कारत नहीं लगती है ना और स्वादिश्ट स्नैक्स ने सेंटा की जागरुकता खत्म कर दी लड़किया इंतजार कर रही है हमला करने को तयार अगले इपल में सेंटा फर्श पर है ये भयानक है सेंटा पूरी कुकिस भी नहीं खा पाया लेकिन लगता है कि सेंटा बिलकुल परिशान नहीं हुआ अच्छी कोशिश के लड़कियों मैं चला वो कहा है वो गया कैसे लगता है दोस्त भूल गए कि सेंटा अभी भी जादू इंसान है लेली और केंडिस के पास सैंटा के लिए फॉर ट्रैप का आइडिया है और चारा है कैंडी ये असान है हम डिवे तक पहुचते हुए निशाना लगाएंगे और अंदर एक कैंडी केन रखते है अगले स्टेप्स असान है जाल को बन करो और बदला पूरा होते देखो ये बिलकुल बड़ी आइडिया है लेकिन लड़कियां को जरूरी चीज़ भूल गई इन्होंने ग्वेन को इस फ्लाज के बारे में नहीं बताया अब वो कैंडी की तरफ बढ़ रही है जाहिर है इससे उसे क्रिस्मस चमतकार में फिर से विश्वास होने लगेगा हो गया ग्वेन फस गई दोस्तों को मैसूस नहीं हुआ कि उन्होंने गल्द केंडी लावर को पकड़ लिया ये लो वेवकूफ सेंटा और यहाँ लिली और कैंडस का बतला थोड़ा डरावना है लेकिन उनका निशाना अभी बिलूज है याइक्स मैं बाद में आता हूँ हाँ पकड़ लिया रुको ग्वेन तम यहाँ क्या कर रही हो क्या मतला कैंडी खा रही हूँ स्वादिश थी सांटा अपना लक्षे पूरा करने वाला है वो आखिरकार क्रिस्मस ट्री तक पहुँच गया और तोफे रखने वाला है थोड़े और और वो दूसरे गर जा सकता है क्या जीता जाकता क्रिस्मस ट्री जीवन ने सांटा को इसके लिए तयार नहीं किया कैंडिस के लिए अच्छा भेस है एक सुन्दर प्रिस्मस लोग लेकिन सेंटा फिर से उनके चंगुल से निकल जाता है या बलकी शाखाओं से बहर आ जाता है पीछा करना कंभी है लेकिन सेंटा हाड नहीं मानता सालों से बच्चे उसके लिए अजीब जाल बनाते आए है कैंडिस एक असली चालबाज है अगर वो फर्ष पर थोड़ा शैंपू गिरा दे सांटा फिसल कर गिर जाएगा तब उसे पकरना इतना मुश्किल नहीं होगा खेर हो गया सब कुछ तयार है वो आ गया रात का सितारा लेकिन फिसलने वाला फर्ष उसे क्यों गिराएगा वो एक आई स्केटिंग चैंपियन है जो अब हमारी लड़कियों के लिए बिल्कुल नहीं कह सकते उन्हें बहुत मुश्किल हो रही है स्केटिंग के अनाडियों को पहचानो खेर, ये फिर से अपने ही जाल में फस गई सेंटा हमेशा ऐसे कैसे जीट सकता है खेर, खेर, खेर यहां एल्फ क्या कर रहा है ये संदेज जनक है उसे सेंटा का कैरेज में इंतजार करना चाहिए या कार में और ये रहा सेंटा इस बार वो लड़कियों के साथ जंग के लिए तयार है यह एक भूल थी वह जरूर यह उसका वफदार एल्फ नहीं है लड़कियों अब ला करो लेकिन दोस जितनी भी कोशिश कर ले वो सैंटा को नहीं हरा सकते वो सर्प्राइजिंगली कराटे में अच्छे है उसे यह खत्म करना होगा और लड़कियों को ब्रेक लेना होगा इस तस्वीर में चेहरे जाने पैचाने है लेकिन यह उदास लग रही है साफ है वो पिछले साल के कोले से नराश्ट थे अब सेंटा को समझाया इसलिए उसका इस घर में स्वागत नहीं हो रहा था मुझे इसे जल्दी ठीक करना होगा चलो क्रिस्मस मनाए इन लड़कियों को मजा आएगा और क्रिस्मस का आनंद लेंगी इस बार वो असली ताफे दे रहा है कोईले बिलकुल नहीं है कुछ नए पोन है हे अब ये असली क्रिस्मस है शायद अब वो सांटा को मफ कर देंगे क्या आपको हमारी क्रिस्मस वीडियो पसंद आई अगर आप मनाते हैं तो हमें कमेट्स में बताएं इस साल आपको क्रिस्मस के लिए क्या चाहिए और इस वीडियो को लाइक करें हमारे चानल को सब्सक्राइब करें और बेल दबाए ताकि आप टुम टुम सेलेक्ट पर नए वीडियोस मिस ना करें